हरे क्रिष्णा तो आज बहुती शुप दिन है पवित्र दिन है वशंत पंच्मी आप जानते है भारत भूमिमा ने कुछ सब है जो कि पूरे भारत भूमिमे हर जगा लोग इसको सलिब्रेट करते है और वहुती संदर उस्तव है तो हम गुरुकुल में भी आज उस्तव बना रहे हैं और आप सब को बहुत बहुत शुप कामना है वशंत पंच्मी के लिए तो वशंत पंच्मी क्या है? कर वसंथ पंचमी वसंथ यानि वसं Hunting रितु आज से शुरू हो रह रहा है इसको बहुत अच्छा hydrhum माना जाते रितु का राजा माना जाता dauम रितु बहुत सुन्दर फूल खिलते हैं जिसमें वह रितु आज से शुरू है इस बिगनिंग आप देखेंगे पुरे भारत वर्ष में हर जगा इस फेस्टिवल आप येलो कलर हर जगा आप देखेंगे पीले फूल पीले साडिया पहनते हैं लोग पीले कप्रे पहनते हैं और पीली मीठाईया खाते हैं तो सब उस दिन एविटिंग येलो येलो पीला रंग का फेस्टिवल है वशंद पंचमी और विशेश करके सरस्वति देवी का पूजा इस दिन होता है जो की सिक्षा की देवी हैं विद्या की देवी हैं तो सबको उनको आरतना करते हैं श्रिमत भागतम ही कहा गया है नाराय अच्छी शत्पुद्धी थे जिसके द्वारा हम भगवान की भक्ति में आगे बढ़े और साथ ही साथ आज रगुनादास गोस्वामी रगुनदन दास ठाकुर विश्वना शक्तरी ठाकुर अनेक आचारियों के आज आभिर्वाप्ति थी बड़ा शुब दिन है रगुन और आके क्या किये शेतने महापुकी शरण लिए और आधाकुन के दट्परेगे भजन करते थे और भक्ति मार का प्रचार के आवनी तो ये महान आचरी रगुनादास को स्वामी वैसी विश्वना शक्तरी ठाकुर ने तो भागवतम में बहुत सुन्दर ठीका लिखाया है बहुत बड़े विद्वान थे बहुत बड़े महान भक्त थे तो इसलिए बड़ा शुप दिन है और ब्रच में एक चीज और विशेश है कि आज के दिन से होली उत्सब प्रारम होता है अब जानते हैं ब्रच में जो होली है आज अवद में आज विरज में होली खेले रसि लेकिन ब्रच में ब्रच में इसका बड़ा विशेश महत्व है कि एक महना तक आज से लेके और खुली जो गौरपुनिमाती थी वो 25 मार्च को है यानि कितने दिन हो गये लगभग एक महना 10 दिन सवा महना तक ब्रच में इस खुली का उत्सव लोग पालन करते हैं तो जित अनन्द होता है आज हमारे भक्ति विदान्द गुरुकुल में भी हम उत्सव बना रहे हैं हमारे जो यहां के शुडेंट से उननाया सरसुती जी के चड़नों में पूल चड़ाया और बाकी बहुत संदर उत्सव बनाया आज भी तो आप सब को फिर से बहुत-बहुत शु दुपात की जै है भाद बहुत दैने बाद हरे कृष्णा है